हेलो एवरीवन, मेरा नाम गोविंद प्रताप सिंह है, मैं आपका MBBS abroad consultant. आज मैं इस वीडियो में आपको Russia की एक ऐसी university के बारे में बताने वाला हूं जो कि Moscow के बिल्कुल पास है और जो university के स्टैटिस्टिक्स हैं वो काफ़ी इंडियन स्टूडेंट्स के फेवर में रहे हैं और शायद आपको भी वो पसंद आए। इस university में अगर आपको एडमिशन लेना है या नहीं लेना वो आपका डिसीजन बाद में बनेगा, उसको आप बाद में डिसाइड कर लीजिएगा, लेकिन इस university के बारे में आप एक बार पूरी जानकारी लीजिए, उसके बाद जैसा आपका मन हो वैसे आप उस university में अपना एडमिशन प्रोसेस करा सकते हैं। आपने अगर अभी तक ये हमारा वीडियो लाइक नहीं किया है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ में बेल आइकन भी हिट कीजिए ताकि आने वाली नई वीडियो का जो नया अपडेट है वो आप तक समय से पहुंच पाए। ज़्यादा पैसे लेकर तो कोई भी university आपको अच्छे से अच्छी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करा सकती है, एजुकेशन प्रोवाइड करा सकती है, लेकिन एक बहुत अच्छी university मेरी नज़र में वो रहेगी जो एक सही बजट में अच्छी एजुकेशन प्रोवाइड कराए, जहाँ पे आपको रहने के लिए एक अच्छा हॉस्टल मिले, खाने के लिए अच्छा खाना मिले और आपका जो क्लिनिकल है वो बहुत अच्छे से निकले। तो आज मैं आपको इस वीडियो में Russia की Orel state medical university के बारे में बताऊँगा जो कि Moscow से मात्र तीन सौ चौंसठ किलोमीटर दूर है, कोई बहुत ज़्यादा दूरी नहीं है। हम अगर Russia की फेमस यूनिवर्सिटीज़ की बात करते हैं तो Russia की फेमस यूनिवर्सिटीज़ में आप किसी को भी मान के चलिए एक हज़ार, बारह सौ, पंद्रह सौ किलोमीटर से कोई कम नहीं है। और वहीं एक ऐसी university जो Moscow से महज साढ़े तीन सौ किलोमीटर की लगभग दूरी पे है। जब आप इंडिया से Moscow जाएंगे तो Moscow जाने के लगभग तीन साढ़े तीन घंटे बाद आप अपने कॉलेज में होंगे। Orel state medical university की, जो कि उन्नीस सौ इकतीस में एस्टेब्लिश हुई थी, लगभग इक्यानवे साल university को हो चुके हैं। एक बहुत ही ब्राइट इतिहास रहा है, बहुत ही ग्लोरियस इतिहास रहा है इस university का। university जल्द ही अपने सौ साल भी पूरे करेगी। Orel state medical university MCI और WHO approved university है और जो टीचिंग मीडियम है वो इंग्लिश मीडियम है। इंग्लिश मीडियम में होने का मतलब ये है कि आपकी जो पूरी पढ़ाई है, जो आपके प्रैक्टिकल्स हैं, जो आपके क्लिनिकल्स हैं, वो सारे के सारे इंग्लिश मीडियम में होंगे और आपको इंडिया वापस आने के बाद कहीं अपने लाइसेंस में कहीं कोई दिक्कत नहीं आने वाली है, क्योंकि एनएमसी की सारी गाइडलाइंस को ये university फुलफिल करती है। अगर मैं इस university के टोटल स्टूडेंट्स की बात करता हूं तो विकीपीडिया के अकॉर्डिंग लगभग उन्नीस हज़ार स्टूडेंट्स इस university में पढ़ते हैं, जो कि पचपन कंट्रीज से आते हैं। और अगर मैं इंडियन स्टूडेंट्स की बात करूं तो लगभग चार सौ से साढ़े चार सौ इंडियन स्टूडेंट्स यहाँ पे हैं जो कि मेडिकल की पढ़ाई करते हैं और चार बैचेज यहाँ से पास आउट होके इंडिया वापस आ चुके हैं, जिन्होंने अपने एफएमजी के एग्ज़ाम दिए, इंडिया में आने के बाद उन्होंने अपने एग्ज़ाम क्लियर किए और अब करंटली प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो लगभग साढ़े चार सौ स्टूडेंट्स अभी भी वहाँ पे हैं जो कि अपनी मेडिकल की स्टडीज़ कंटिन्यू कर रहे हैं। अगर मैं university की हॉस्टल फैसिलिटीज़ की बात करता हूँ तो बॉयज़ और गर्ल्स दोनों के लिए ही सेपरेट हॉस्टल्स अवेलेबल हैं और जो हॉस्टल्स की संख्या है वो लगभग नौ से दस है। सारे ही जो हॉस्टल्स हैं वो university के अपने हॉस्टल्स हैं और जो university के हॉस्टल्स हैं उनमें सारी ही फैसिलिटीज़ अवेलेबल हैं, जैसे बच्चों के लिए बेड, वहाँ पे बाथरूम, टेबल, चेयर, कबर्ड और वहाँ पे ओपन किचन की भी फैसिलिटी अवेलेबल होती है कि मान लीजिए अगर बच्चा खुद से कुक करके कभी खाना बनाना चाहे, जैसे मान लीजिए कभी क्लास से लेट हो जाता है या बच्चे कहीं घूमने गए तो शाम को अगर लेट हो गए, मैस अगर बंद हो जाती है तो बच्चे कभी कभी खुद से अपना कुक करके भी खा सकते हैं, तो इसके लिए ओपन किचन की फैसिलिटी वहाँ पे अवेलेबल है। अगर मैं फूड फैसिलिटीज़ की बात करूँ तो Orel state medical university का अपना मेस है, जहाँ पे आपको वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन दोनों टाइप के ही फूड मिलते हैं। जो वेजिटेरियन स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो फूड की प्रिपरेशन है वो अलग होती है, नॉन वेज अलग होती है, तो ऑब्वियसली जो सर्विंग का जो तरीका है वो भी बिल्कुल अलग अलग है। तो जो वेजिटेरियन बच्चे हैं उनको परेशान होने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा अगर कुछ बच्चे जैसे कभी बाहर खाने का कुछ मन होता है बच्चों का, तो वहाँ लोकल में ही आपके जो रेस्टोरेंट हैं, जो छोटे छोटे कॉफ़ी शॉप्स हैं, वो सारी चीज़ें अवेलेबल हैं। स्नैकिंग के लिए बच्चे जैसे बाहर जाना चाहते हैं, वो सारी फैसिलिटीज़ ईजिली अवेलेबल हैं। खाने के लिए आपको बिल्कुल भी चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। अब बात करते हैं एमबीबीएस के लिए जो सबसे ज़रूरी इंपॉर्टेंट फैक्टर है, जो कि है क्लिनिकल रोटेशन। देखिए, Orel state medical university एक गवर्नमेंट university है, तो आसपास के जितने भी पेशेंट्स हैं वो सारे के सारे आपके गवर्नमेंट हॉस्पिटल में आना पसंद करते हैं। तो इसलिए जो वहाँ के सीनियर डॉक्टर्स हैं और जो टीचर्स हैं, जब आपका क्लिनिकल रोटेशन होता है तो वो आप लोगों के साथ होते हैं। सारे पेशेंट को जो भी जब आपका क्लिनिकल रोटेशन के जब लेक्चर्स होते हैं आपके, तो उसमें वो आपको पेशेंट को डायग्नोज करने में हेल्प करते हैं। और क्योंकि Russia में क्लाइमेटिक कंडीशंस थोड़ी सी अलग हैं, तो वहाँ पर आपको अलग अलग नई नई जो डिजीज़ होती हैं आपको उन पर भी रिसर्च करने का मौका मिलता है। तो उसमें आपके जो वहाँ के डॉक्टर्स हैं वो आपकी पूरी हेल्प करेंगे। तो क्लिनिकल की तो आपको कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली है, आप उसके लिए बिल्कुल निश्चिंत रहिए। बहुत अच्छा इंस्टीट्यूट है, बहुत अच्छा उसका हॉस्पिटल है, क्लिनिकल के लिए बहुत ज़्यादा एक्सपोजर आपको मिलेगा, उसके लिए आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए। आइए बात करते हैं कि university का Fee Structure क्या है। अगर मैं Fee Structure की बात रूबल में करता हूँ तो रशियन रूबल में जो फीस है वो 2,40,000 Ruble है। और अगर आपको इस फीस को INR में कन्वर्ट करना हो तो आप गूगल पे जाके रूबल टू INR का जो प्राइस है उसको कन्वर्ट करके देख लीजिए। मैं आपको इस वीडियो में इसलिए नहीं बता रहा हूँ क्योंकि जो आजकल रूबल का प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा फ्लक्चुएट कर रहा है। वो कभी 1.25 होता है, वो कभी 1.2 होता है, 1.3 होता है, 1.31 होता है। तो अलग अलग डेट्स पे अलग अलग वो रूबल के प्राइस हैं। तो आप आज के रेट के हिसाब से जिस दिन आप इस वीडियो को देख रहे हैं आप उसके अकॉर्डिंग उसको कैलकुलेट कर लें, आपको काफ़ी ईजी हो जाएगा। अगर आपको Orel state medical university का पूरा Fee Structure चाहिए तो आप नीचे दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर पर हमें कॉन्टैक्ट कीजिए। हमारी जो टीम है वो आपको Orel state medical university का पूरा Fee Structure भेजेगी। जितने भी आपके एक्सपेंसेस हैं वो आप सारे चेक कीजिए। लगभग मेरा ऐसा मानना है क्योंकि university की फ़ीस 2,40,000 Ruble है तो कोई लगभग 3 लाख रुपए के करीब ये होगी, तो 18 लाख के करीब आपकी फ़ीस हुई। बाकी आपका हॉस्टल और सारा रहना खाना, इसके अगर मैं इन सबको कैलकुलेट करूं लगभग 24 से 25 लाख रुपए का आपका खर्च Orel state medical university में आएगा। अब मैं अगर इस वीडियो को कंक्लूड करूं तो आप इन सारे फैक्टर्स को कंसिडर कीजिए कि एक university जो कि Moscow के बिल्कुल पास है, मात्र 350 किलोमीटर दूर है, इंग्लिश मीडियम में उसकी पढ़ाई होती है, उसके अलावा 400 से ज़्यादा उसमें इंडियन स्टूडेंट्स हैं और 4 बैचेस वहाँ से MBBS करके आ चुके हैं और इंडियन फूड की फैसिलिटी वहाँ पे अवेलेबल है, वेज और नॉन वेज अलग है। वहाँ पे जो आपका हॉस्टल फैसिलिटी है बॉयज़ एंड गर्ल्स के लिए अलग है। अगर आप इन सारे फैक्टर्स को कंसिडर करते हैं तो मुझे लगता है कि Orel state medical university एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है इंडियन स्टूडेंट्स के लिए। और अगर आप इस university में अपना एडमिशन कराना चाहते हैं तो आप नीचे दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर पर, जैसा कि आपको पता है कि आप लोग कॉन्टैक्ट लगातार करते ही हैं तो वही नंबर है आपका, आप नीचे दिए हुए कॉन्टैक्ट नंबर पर हमसे कॉन्टैक्ट कीजिए, university का Fee Structure मंगाइए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, इस वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और आप अपनी पसंद की university कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि आपको कौन सी university Russia में पसंद है, हमें अपने नेक्स्ट वीडियो में कौन सी university कवर करनी चाहिए, तो मैं उस पर भी एक वीडियो बना दूंगा। और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। It's me Govind Pratap Singh.